Hello everyone, welcome to our channel Zebly Zaika, स्वाद का तड़का। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कीमा कोफ्ता रेसिपी। बहुत ही सिंपल स्टेप्स यूज़ करूँगी, तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। गरम सरसों के तेल में हम मेथी के दाने डालेंगे। जब मेथी के दाने लाल हो जाएं तो दो से तीन रफली चॉप्ड अनियन डालेंगे और इसे हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। जब अनियन का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसमें पिसे हुए अनियन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। मैंने इस कोफ्ते में दोनों फॉर्म में अनियन यूज़ किए हैं, चॉप्ड अनियन और पिसे हुए अनियन दोनों को ही फ्राई किए हैं। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे अच्छी तरह से भुनेंगे जब तक कि लहसुन में से वो कच्चेपन की स्मेल चली नहीं जाए। अब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे जैसे कि हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, गोलकी ज़ीरा पाउडर और इन सब को हम अच्छी तरह से मिक्स करके फ्राई करेंगे। एंड then हम इसमें गरम मसाला भी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। मसाला जितना ज़्यादा भुना हुआ होगा उतना ही अच्छा आपका कोफ्ता बनकर तैयार होगा। गैस फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक अकॉर्डिंग टू your test. और याद रखें नमक आपको स्टार्टिंग में ही नहीं डालना है, जब मसाला आधा पक जाए तब आप इसमें नमक डालें और इसे भुनें। अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे। एक दो मीडियम साइज़ के आलू उसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। जब तक मसाला धीमी आंच पर भुन रहा है तो हम कीमा के बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हमें चाहिए एक कप पिसा हुआ कीमा, एक कप रफली चॉप्ड हरा धनिया, एक इंच अदरक का टुकड़ा फाइन चॉप्ड और चार से पाँच रफली चॉप्ड हरी मिर्च। इन सबको हम एक बड़े से बर्तन में ले लेंगे और सूखे मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें नमक डालेंगे, then हम इसमें गोलकी ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और सत्तू इसमें डालेंगे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आप इसमें सत्तू ज़रूर डालें। इससे क्या होगा कि जब आप बॉल्स को शेप देंगे तो वो एग्जैक्ट रहेगा, टूटेगा नहीं। एट लास्ट अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल और इसे हम अच्छी तरह से हाथों की हेल्प से मिक्स करेंगे। बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स करना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से पूरे कीमे में मिक्स हो जाए। और अब हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और अगेन हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और जब कीमा अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तब हम थोड़ा कीमा लेंगे और उसे अपने हाथों की हेल्प से हल्के हल्के से दबाकर एक बॉल का शेप दे देंगे। आप देख सकते हैं। और ज़्यादा बड़ा नहीं रखें शेप, बिल्कुल छोटा छोटा सा ही रखें ताकि वो अंदर तक अच्छे से पक जाए। अब हम एक पैन में सरसों का तेल लेंगे और उसमें वन बाय वन कीमा के बॉल्स डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे अच्छी तरह से, बिल्कुल क्रिस्पी होने तक। एज you can see ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका। अब हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ मैंने सारे ही कीमा बॉल्स फ्राई कर लिए हैं। भुने हुए मसाले में मैंने दो टमाटर ऐड किए हैं और इसे भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे जो मैंने फ्राई किए थे कीमा बॉल्स, उन्हें डालकर मसाले के साथ हम इसे फ्राई करेंगे ताकि मसाले में कीमा बॉल्स का भी फ्लेवर जज्ब हो जाए और वो अच्छी तरह से पक जाए, इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। उसके बाद हम इसे कुकर में डालकर प्रेशर लगाएँगे।
Few moments later.
तो लीजिए कीमा कोफ्ता बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार है। आप इसे ख़ुद खाएँ और यार दोस्तों को खिलाएँ, मज़े ले लेकर खाएँ। So hope you like the video. So keep watching, keep sharing and keep supporting my channel. Thank you very much.